गुड इवनिंग आप सभी को, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल exam drishti पर। आज फिर से हम लोग जो लास्ट हमारा टॉपिक था उसी को कंटिन्यू करेंगे। कल बहुत ही एक अच्छा टॉपिक चल रहा था सूर्य वंश को लेकर, जिसको हमने लगभग पूरा पढ़ लिया था। अब लास्ट में उसके एक दो लाइनें बची थी, उसको देख लेते हैं और उसके बाद फिर से हम लोग मुगल काल में किस पर आएंगे, अकबर पर आ जाएंगे। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये है कि सभी लोग एक बार थोड़ा सेशन को शेयर करो अच्छे से, तो अच्छा लगेगा मुझे भी, है ना। फिर इसी जब तक संख्या बल को अपनी आप मजबूत नहीं करोगे तब तक आपकी बात नहीं सुनी जाएगी। ये चीज ध्यान रखना हमेशा, चाहे राजनीति हो या कोई पब्लिक मंच, आपकी संख्या बल क्या है, बहुत स्ट्रांग, मतलब मजबूत स्थिति में होनी चाहिए। ठीक है, तो जल्दी से एक बार इसको शेयर कर दो बहुत तेजी से। Good evening to all of you, बहुत तेजी से। और जो लोगों जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, वो लोग सब्सक्राइब कर लो पहले तो, बहुत जल्दी से सब्सक्राइब करो बहुत। तो एक तो सबसे पहली चीज क्या है कि जब हम लोग लास्ट टाइम शेरशाह सूरी को पढ़ रहे थे तो सभी चीजें उसकी देख ली थी, उसका शासन प्रशासन कैसा था, उन सब चीजों को हम लोगों ने जान लिया था। अब उसके आगे हम लोग देखेंगे हुआ क्या कि डाक व्यवस्था को बता दिया था, उत्तरदायित्व के सिद्धांत को बता दिया था, इन सब चीजों को मैंने डिटेल में आपको बता दिया है। अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो आप देखोगे कि इसकी मृत्यु होती है और मृत्यु होने के बाद इसका मकबरा भी बनाया गया था सासाराम में। ठीक है, अब जब मृत्यु के बाद इसके दो और उत्तराधिकारी हुए, इस्लाम इस्लाम शाह और फिरोज शाह। दोनों के दोनों अयोग्य थे, जिनको क्या हुआ 1555 में हुमायूं ने पराजित किया और फिर से भारत में एक शासन सत्ता की स्थापना कर दी। ठीक है, मुगल काल को कहा जाता है एक फिर से स्थापित कर दिया। तो अब हम लोग आज सीधे सीधे किसको शुरू पे करने पे आते हैं, अकबर पे आएंगे कि अकबर कौन है, अकबर के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं, जानते हैं। और बाकी अभी बच्चे कह रहे थे कि इकोनॉमी की क्लास कुछ बच्चे पूछ रहे थे, कल भी पूछ रहे थे, तो एक दो दिन में आपकी फिर से कंटिन्यू हो जाएगी इकोनॉमी की क्लास। अब यहां पर हम लोग बात करेंगे किसकी, अकबर की।
अकबर। अकबर को पढ़ते हैं, अकबर के बारे में जानते हैं। देखो, जन्म एटसेट्रा को लेकर जब हुमायूं निर्वासित था तो उसी समय मैंने चीजों को बताया था कि उसी पंद्रह अक्टूबर 1542 को क्या हो रहा है, अकबर का जन्म हो रहा है, राजा वीरसाल के जो राज्य है या महल में हो रहा है। अब क्या हुआ कि पिता हुमायूं, माता है हमीदा बानो बेगम। अब्दुल के जो अकबर के गुरु हैं, ठीक है, एक चीज समझना है यहाँ पर, जब मैंने लास्ट टाइम भी था अकबर की उदारता का कारण की अगर बात करते हैं तो माता कौन है? हमीदा बानो बेगम। कौन है? हमीदा बानो बेगम, ये है इनकी माता जी, ठीक है। गुरु अब्दुल लतीफ, ये भी सिया है, अब्दुल लतीफ क्या है? सिया है। तीसरा यहां पर अगर हम लोग बात करते हैं बैरम खां, जो संरक्षक के रूप में काम कर रहा है। संरक्षक कौन है? वो है बैरम खां। बैरम खां। इतनी चीजें मैंने बता दिया। हुआ क्या था कि अकबर का सबसे पहला जो राज्याभिषेक हो रहा है वो होगा कलनौर में, गुरदासपुर में। क्यों हो रहा है उसका भी कारण समझो। हुआ क्या कि सबसे पहला राज्याभिषेक कहां किया गया? कलनौर में। जैसे ही पता चला कि हुमायूं की मृत्यु होती है तो उसी समय ये गया हुआ है कलनौर कुछ अफगान विद्रोहियों का विद्रोह दबाने के लिए, ठीक है, क्योंकि वहां पर अफगान विद्रोही बहुत बड़ी संख्या में है। जब अकबर बड़ी संख्या में तो विद्रोहियों को दबाने के लिए जाता है और वहीं पर उस समय इसको सूचना मिलती है कि इनके पिता हुमायूं की मृत्यु हो चुकी है। बैरम खां क्या करता है कि इनको एक पहाड़ी थी, उस पर कुछ पत्थर रखकर एक सिंहासन टाइप का बनाया और वहीं पर अकबर का राज्याभिषेक हो गया। अकबर का राज्याभिषेक हो गया। बाद में अकबर आता है वापस और शासन सत्ता को संभालता है आगरा आकर। आगरा आके जब शासन सत्ता को संभालेगा उस समय अकबर की मात्र आयु है तेरह वर्ष। मात्र तेरह वर्ष की आयु में शासन सत्ता में आता है। अब इधर क्या हुआ कि अकबर शासन सत्ता में संभाल ही पाया था कि उसी समय बंगाल का एक शासक है मोहम्मद शाह आदिल। बंगाल का शासक है मोहम्मद शाह आदिल। समझना यहां पर क्या हो रहा है कि मोहम्मद शाह आदिल, मोहम्मद शाह आदिल ये कहाँ का शासक है? ये है बंगाल का। ये चाह रहा था कि अकबर तो अभी क्या है, अल्पवयस्क है और संरक्षक है बैरम खां, तो ये चाह रहा था कि हम कैसे ना कैसे दिल्ली की सत्ता, सॉरी आगरा की सत्ता पर काबिज हो जाएं, क्योंकि आगरा की सत्ता का मतलब देश की सत्ता है।
अब आगरा की सत्ता पर काबिज होने के चलते हुए मोहम्मद शाह आदिल ने अपना एक दूत है या सेनापति कह लो, हेमू को भेजा आक्रमण करने के लिए। और इधर से क्या हुआ, अकबर ने किसको भेजा है? अकबर की तरफ से आया है बैरम खां। कौन आया है? अकबर की तरफ से सेना का नेतृत्व कौन करेगा? बैरम खां करेगा, इधर से हेमू करेगा। कई बार क्वेश्चन आता है कि जो पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था वो किसके किसके मध्य, अकबर वर्सेज हेमू होता है, लेकिन वहां पर नेतृत्व कौन कर रहा है? नेतृत्व करने वाले हैं आपके बैरम खां और किसको कहते हैं? हेमू। तो 1556 में क्या हो रहा है? 1556 में इन्होंने बुलाया, सॉरी अटैक किया, लेकिन बैरम खां के चलते हुए बैरम खां विजित हुआ और हेमू यहां पर पराजित हो जाएगा। अब हेमू के पराजय ने बैरम खां के कद को और बढ़ा दिया है अकबर की नजर में या मुगल काल में। लेकिन कुछ लोग अब मुगल काल में भी ऐसे हैं जो बैरम खां की बढ़ती हुई लोकप्रियता से बहुत ज्यादा जल रहे हैं। जलने वालों में कौन होगा? जो अकबर की धाय मां है, वो उसको सबसे ज्यादा दिक्कत किससे हो रही है? वो हो रही है बैरम खां से। क्योंकि इस युद्ध के बाद बैरम खां को अकबर ने वकील के पद पर नियुक्त कर दिया। वकील जिसको प्रधानमंत्री कहा जाता है, जिसको क्या कहा जाता है? प्रधानमंत्री कहा जाता है। राजा के बाद, शासक के बाद सबसे प्रमुख पद कौन सा है? वो यही होता था। अब जब बैरम खां को वकील के पद पर नियुक्त कर दिया गया, धीरे धीरे दरबार में बैरम खां का कद बढ़ रहा है, प्रभाव बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन बैरम खां के मन में कभी ऐसा कुछ नहीं था कि अकबर को हटा के वो शासन सत्ता को ले पाए, ले, ऐसी कुछ इच्छा नहीं थी। अगर ऐसा होता तो शायद वो बचपन से ही अकबर का संरक्षक रहा था, तो पहले भी बहुत कुछ कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा कुछ किया नहीं। और जब ऐसा कुछ इसके द्वारा किया नहीं जाएगा तो एक कह सकते हो कि हुमायूं के समय से बैरम खां साथ में रह रहा है, एक बहुत अच्छा स्वामी भक्त व्यक्ति है बैरम खां। लेकिन बैरम खां को देखकर जब विरोध मुखर हुआ, और मुखर होने के साथ साथ जो माहम अनगा है, इनकी धाय मां माहम अनगा, इनकी बेटी जीजी अनगा, इन सब लोगों ने क्या किया कि अकबर को बैरम खां के प्रति भड़काना शुरू कर दिया। अकबर को बैरम खां के प्रति भड़काना शुरू कर दिया। अब एक चीज होती है ना, आप किसी भी व्यक्ति को एक लिमिटेड लिमिट लिमिटेड टाइम तक मिसगाइड नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को नहीं, यही है, ऐसा है ऐसा है तो उसके मन में भी एक भाव आने लगा। धीरे धीरे क्या हुआ कि अकबर ने भी सोचा कि अब हम अपना शासन, प्रशासन जो है, अपने हाथ में ले लें और बैरम खां को वकील के पद से हटाया। विद्रोह होता है। विद्रोह हुआ अकबर और बैरम खां के मध्य युद्ध हुआ। और जब कहा जाता था युद्ध होता है तो बैरम खां जब पराजित होता है तो बैरम खां के सामने दो ऑप्शन रख दिए जाते हैं। अब वो दो ऑप्शन कौन है? एक तो पहला कह दिया, या तो वो मक्का चला जाए, अन्यथा वो क्या करे, किसी राज्य का राज्यपाल बनके, ठीक है, या गवर्नर बनके अपना रह सकता है। अब भाई एक चीज सोचो, जो व्यक्ति राष्ट्रपति रहा हो, ठीक है, अगर वर्तमान में सोचो और उसको हटा के कहा जाए अब राज्यपाल बन जाओ, वो बनना पसंद करेगा? नहीं करेगा। कि एक उच्च पदों पर बैरम खान ने कहा कि हम ऐसा है, हम भाई मक्का ही जाएँगे। मक्का ही जाने को तैयार हो गया। 1561 में मक्का जाता है बैरम खां और रास्ते में जाते समय पठ, एक पठान ने उसकी हत्या कर दी। और हत्या करने का कारण था कि हुमायूं के साथ युद्ध में बैरम खां ने उसके पिता को मारा था। बैरम खां की हत्या हो गई। बाद में जब इस चीज का पता चलता है अकबर को कि यह अकबर की गलती है कि बैरम खां को गलत तरीके से देखा, महामनगा और जीजी अनगा के कहने पर उसने एक अपने सबसे विश्वसनीय व्यक्ति को खो दिया। अंततः क्या हुआ कि बैरम खां की जो पत्नी है सलीमा बेगम, बैरम खां की पत्नी है सलीमा बेगम, सलीमा बेगम से विवाह कर लिया, ठीक है, सलीमा बेगम से विवाह कर लेगा। और सलीमा बेगम से विवाह करने के बाद उसका जो पुत्र है अब्दुल रहीम, उसका जो पुत्र है अब्दुल रहीम, अब्दुल रहीम को क्या किया, इसने गोद ले लिया और खान खाना की उपाधि दी, खान खाना की उपाधि दे दी। तो कई बार इस तरीके से आता है कि अकबर ने जो विवाह किया उसको लेकर भी बात आती है कि अकबर की उम्र तो अभी बहुत ज्यादा है नहीं, अठारह उन्नीस साल बीस साल है, ठीक है। तो अब्दुल रहीम खान खाना अकबर का पुत्र ना होकर किसका है, बैरम खां का है बल्कि, और इसको खाने खाना की उपाधि दी गई है, गोद लिया था।
अब यहाँ पर आती है कि जब बैरम खां भी चला गया तो उसी समय जब माहम अनगा है, जीजी अनगा है, ठीक है, उसका पुत्र एक है आदम खां है, इन सबका प्रभाव रहा जितने वर्षों तक शासन प्रशासन में, उनको क्या कहा जाता है? उस समय को पेटीकोट शासन, महिला शासन को कहा जाता था। मैंने कहा ना कि रजिया के बाद कोई महिला नहीं आएगी शासन सत्ता में, लेकिन पर्दे के पीछे बैठकर महिलाओं ने पूर्ण रूप से शासन किया है। सबसे अच्छा तो अभी जहांगीर भाई साहब वाले में दिखाएंगे आपको, बहुत अच्छा उदाहरण है। बाद में आदम खां, ठीक है, एक रात अकबर को मारने की कोशिश करता है, लेकिन अकबर क्या करता है कि ऊपर से फिंकवा देता है उसे नीचे, उसकी भी मृत्यु होती है, मृत्यु हो जाती है। ये पूरा का पूरा गुट क्या होता है, समाप्त हो जाता है। अकबर का जो प्रमुख, जो मेन विवाह है वो है आमेर के राजा बिहारी मल की पुत्री है हरखा बाई या मरियम उज्जमानी। कौन है? अकबर का जो विवाह हुआ है वो किससे हुआ है? वो हुआ है हरखा बाई, या इनको कहा गया था मरियम उज्जमानी, मरियम उज्जमानी, ठीक है, मरियम उज्जमानी से हुआ। अब मरियम उज्जमानी से हुआ, इन्हीं के द्वार द्वारा उत्पन्न पुत्र कौन है? वो है जहांगीर, जिसको प्यार से सलीम कहा गया है। अकबर आध्यात्मिक व्यक्ति भी है और योग्य भी है। हुआ क्या कि अकबर को शुरुआत में कोई संतान नहीं हो रही थी, ठीक है, और संतान ना होने के कारण अकबर की महानता देखो कई चीजों में कहा गया है अकबर को लेकर। बाकी शासन प्रशासन की दृष्टि से या उसके नेचर से हम लोग देखेंगे, होता क्या था कि शेख सलीम चिश्ती, जरा नाम अब समझना यहां पर, शेख सलीम चिश्ती ये एक सूफी संत हैं, और ये शेख सलीम चिश्ती की जो एक कुटिया होती थी ना, छोटी सी, केवल एक झोपड़ी बनी हुई थी, केवल एक झोपड़ी, वो कहां बनी है बता पाएगा कोई? आगरा के निकट कौन सी है जिसको अकबर ने राजधानी बनाया? बताओ पहले जल्दी से, कोई बता पाएगा? फतेहपुर सीकरी नहीं पता है। फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी। हुआ क्या कि फतेहपुर सीकरी अगर आप अभी घूमने जाते हो तो फतेहपुर सीकरी में है ना, फतेहपुर सीकरी आप देखोगे तो वहां पर जितना भी निर्माण कार्य है वो अकबर का ही है, वहां पे अकबर ने इसको राजधानी बनाई थी, है ना। अब पूछ लिया है मैं, अब आते हैं नेक्स्ट। हुआ क्या कि जो शेख सलीम चिश्ती हैं, ये भाई साहब रहते हैं वहीं पर, एक अपनी कुटिया में रहते थे। अकबर इनके यहाँ बहुत जाता था, अकबर बहुत जाता था। अकबर ने कहा कि इन्हीं के आशीर्वाद से और इन्हीं की खानकाह में सलीम का जो जहांगीर है, जो जहांगीर है उसका जन्म हो रहा है। इनके आशीर्वाद से ही क्या हुआ था, जहांगीर का जन्म हुआ। और जहांगीर का जन्म होने के साथ साथ आप देखोगे कि ये क्या करेगा, इसका जो नाम है वो क्या है, सलीम है। क्या है, सलीम। इसको अकबर कहता था। अकबर क्या कहता था, सलीम। क्या कहते हैं, शेख सलीम चिश्ती की बात कर रहे हैं, फतेहपुर सीकरी की स्थापना की है। उसके बाद आती है कि जो जहांगीर है, इसी के नाम पर इसको प्यार से सलीम कहा जा गया है, नाम है जहांगीर का। और कभी-कभी जहांगीर को अकबर शेखू बाबा के नाम से भी पुकारता था। क्या करता था, शेखू बाबा के नाम से भी पुकारता था। तो अकबर की आस्था फतेहपुर सीकरी में बहुत है। जब तक ये जीवित रहे इन्होंने बहुत कोशिश की वहां पर निर्माण करवाने की, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। सूफी संतों को ये बहुत अच्छी बात थी, कभी भी उनको कोई भी लालच नहीं था कि वो हाँ राजा के दरबार में जाएं, दरबार में जाकर उनका गुणगान करें और बहुत सी मात्रा में धन प्राप्त करें। अब बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट की यहां पर बात आती है तो अकबर ने क्या कहा, कहा जाता था अकबर के दरबार में नवरत्न रहते थे। अकबर के दरबार में क्या है, नवरत्न रहते थे। अब ये जो नवरत्न रहते हैं ये कौन-कौन से नवरत्न हैं, इनके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं, ठीक है। नवरत्नों के, नवरत्नों की जब बात आती है तो इसमें सबसे पहला जो नवरत्न है वो है मान सिंह। कौन है, मान सिंह। मान सिंह कौन है, इनकी विशेषता क्या है। देखो मान सिंह की अगर हम लोग बात करें तो आमेर के जो राजा भारमल हैं इनके पौत्र हैं और मुगल साम्राज्य में विस्तार करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला व्यक्ति यही है। जब अकबर ने महाराणा प्रताप के ऊपर आक्रमण किया और विजित नहीं हो पा रहा था, अकबर सफल नहीं हो पा रहा था, अकबर ने मानसिंह को भेजा था। और आप देखोगे इतिहास लिख के रख लो, लिख के क्या रख लो कि भारत की जब जब बात करेंगे, भारत की जब जब बात करेंगे है ना। भारत की जब जब हम लोग बात करेंगे तो क्या होगा कि जिन जिन शासकों को मुगल शासकों ने नहीं जीत पाया और ना कभी जीत पाते, उन सबके पीछे भारतीयों का हाथ आएगा। उठा के इतिहास देखो, सबसे पहला महाराणा प्रताप का मान सिंह को भेजा है। औकात नहीं थी अकबर की, हरा लेते और हरा भी नहीं पाए। शिवाजी औरंगजेब के समय में कौन गया है? बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, औरंगजेब ने अपनी नाक रगड़ दी थी। अफजल खां जैसे सबसे खूंखार सेनापति को भेजा और एक बार में चित कर दिया था शिवाजी ने। सिंगल नहीं, एक ऐसा नहीं था जो अपनी दम पे जीत पाते। और वहां भी भारतीय गए थे और यहां भी थे। यहां मान सिंह ना जाते तो महाराणा प्रताप से कोई भी किसी प्रकार का उनको नुकसान नहीं पहुंचा पाता एक परसेंट भी। लेकिन जयचंदों की कमी थोड़ी है भारत में, जयचंदों की कमी नहीं है भारत में, इसीलिए कहा जाता है। अब देखो यहां पर क्या हुआ कि मान सिंह है, इन्होंने क्या किया है, मुगल साम्राज्य के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दूसरा आता है बीरबल। दूसरी बात कौन आती है? बीरबल। बीरबल का जो प्रमुख नाम है वो है महेश दास। कौन है? महेश दास। बीरबल महेश दास हैं। जन्म इनका हुआ था कालपी में। जन्म यहां क्या हुआ था? कालपी में। कालपी में क्या हो रहा है, इसका जन्म हो रहा है। और जन्म एक ब्राह्मण परिवार में होता है। बचपन ये कुशल वक्ता और कहानीकार हैं। ये क्या है? कुशल वक्ता और कहानीकार हैं। कुशल वक्ता या कहानीकार हैं। अब अपनाने वाले पहले हिंदू, चलो अभी बताए, बात की जाएगी इन सब चीजों पर। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं टोडरमल। तीसरे कौन है? टोडरमल। टोडरमल क्यों फेमस है? टोडरमल जब इसके समय में जब डिटेल में पेड मेंस में जाते हैं तो वहां पर एक दहशाला व्यवस्था की बात आती है, ठीक है, या फिर टोडरमल जो व्यवस्था है दहशाला व्यवस्था, कई बार क्वेश्चन आता है किससे संबंधित है, तो दहशाला व्यवस्था जो आपकी संबंधित है वो किससे संबंधित है? कर से है। इनको गुजरात का कहा जाता था, दीवान भी बनाया गया था, इनको गुजरात का दीवान भी बनाया गया था। तीसरे यहां पर बात आते हैं अब्दुल रहीम खान खाना, ठीक है, अब्दुल रहीम खान खाना।
चौथा सॉरी अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना, ठीक है। अगर इनकी बात करते हैं अब्दुल रहीम खान खाना, तो अब्दुल रहीम खान खाना की जब बात करते हैं तो इन्होंने क्या किया था, इनका जो सबसे प्रमुख नाम आता है वो आता है कि बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किन किन लोगों ने किया है, तो वो ये भाई साहब हैं। दूसरा यहां पर आता है बैरम खां का पुत्र है, ये तो आपको पता है, और खाने खाना की उपाधि कौन दे रहा है, वो दे रहा है आपका अकबर। तीसरा आता है अबुल फजल, सॉरी पांचवें है अबुल फजल, अबुल फजल। अबुल फजल की जब हम लोग बात करते हैं तो अबुल फजल ने आईने अकबरी और अकबरनामा दो पुस्तकें महत्वपूर्ण लिखी हैं। कौन कौन सी पुस्तक हैं? एक तो आईने अकबरी, आईने अकबरी, और दूसरी कौन सी है? अकबरनामा, अकबरनामा। ये दो पुस्तकें किसके द्वारा लिखी गई हैं? अकबर के द्वारा। नेक्स्ट आते हैं तानसेन। कौन है? तानसेन। तानसेन, तानसेन की जब हम लोग बात करेंगे तो तानसेन एक संगीतज्ञ है, पहली चीज। इनका जो वास्तविक नाम है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया ये कहाँ पैदा हुए थे, तो तानसेन पैदा हुए थे आपके ग्वालियर में। ग्वालियर में इनका जन्म हुआ है और जन्म होने के बाद जो प्रमुख इनका नाम है वो है रामतनु पांडे। कौन है? रामतनु पांडे, ठीक है, ये इनका प्रमुख नाम है। इन्होंने मियां की तोड़ी, मियां की मल्हार जैसे रागों की रचना भी की है। बहुत क्वेश्चन आते हैं, मियां की तोड़ी या मियां की मल्हार ये किसने की है, इन्हीं का है। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है सातवें पे, सेवेंथ नंबर पर, सेवेंथ पर मुल्ला दो प्याजा, मुल्ला दो प्याजा, ये कौन है? ये इसके सलाहकार हैं। ये क्या है? सलाहकार हैं। ये मुल्ला दो प्याजा क्या है? सलाहकार हैं। नेक्स्ट आता है हकीम हुकाम। आठवां कौन सा है? हकीम हुकाम। हकीम हुकाम की जब हम लोग बात करते हैं तो रसोई घर का जो हेड था अकबर की, वो कौन है? हकीम हुकाम है। कौन है? हकीम हुकाम है। अब आते हैं नेक्स्ट लास्ट नाइन्थ, फैजी।
फैजी। फैजी की अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या होता है, फैजी जो था ये अबुल फजल का भाई है, ठीक है, और अकबर के दरबार में राजकवि के पद पर है। अबुल फजल का भाई है और किसके है, अकबर के दरबार में राजकवि। तो ये नवरत्न क्या है, अकबर के दरबार में है। और एक नवरत्न किसके दरबार में थे, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, और एक अकबर के दरबार में। क्लियर है यहां तक, कोई डाउट? प्रीवियस ईयर लगा रहे हो नहीं आप लोग, जल्दी से बताओ, प्रीवियस ईयर चल रहा है आप लोगों का नहीं, या बस ऐसे ही? क्योंकि नोटिफिकेशन आने वाला है बहुत जल्दी, तो लगे रहो कायदे से। अब बात करते हैं अकबर के द्वारा कार्यों की। एक एक करके हम लोग जानते हैं कि अकबर ने क्या क्या कार्य किए हैं, ठीक है। मैंने पहले ही कहा था कि किसी व्यक्ति को शासन प्रशासन में बेटा साइड तो नहीं हो पाएंगे, हम साइड हो जाएंगे फिर तुम लोग साइड हो जाओगे, है ना। तो अभी मैं पढ़ा रहा हूं, पढ़ो, साथ साथ में नोट करते रहो, एक एक करके मैं लिखता जा रहा हूं इसीलिए। अब यहाँ पर बात, पहले सेशन को थोड़ा शेयर करो, है ना, किसी ने शेयर नहीं किया आप लोगों ने, ना तो उतने लाइक दिख रहे हैं, ये गलत चीज है भाई, ऐसे थोड़ी चल पाएगा, थोड़ा सा जोश रखिए। अब आते हैं नेक्स्ट कार्यों की बात करते हैं। तो कार्य में सबसे प्रमुख जो अकबर ने कार्य किए हैं कि किन किन प्रथाओं का अंत किया, किन किन चीजों का अंत किया है, उन सब चीजों को एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला क्या हुआ कि पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ में ये दास प्रथा का अंत करेगा, क्योंकि दास प्रथा अपने आप में एक बहुत विभत्स प्रथा है। जिस प्रकार से सती प्रथा है उसी प्रकार से यही ये भी है। जैसे इन प्रेजेंट आप देखोगे तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग आज भी होती है, ठीक है, वो अलग बात है, लीगलाइज नहीं है और इलीगल वे में इस तरीके से होती है कि जिसको आप सोच नहीं सकते हो। एक बार अगर उन परिस्थितियों को, उन चीजों को सोच लोगे तो रूह कांप जाती है। दासों को लाया जाता था, उन पर अत्याचार, ना तो पैसा दिया जाता था, खाना भी जब मन हुआ तो दे दिया, नहीं मन हुआ तो नहीं दिया, बहुत ज्यादा प्रताड़ित किया जाता था। मतलब व्यक्ति का अपना जीवन कुछ रह ही नहीं गया।
अब जब अपना व्यक्तिगत जीवन नहीं रह गया तो परिस्थितियाँ वहाँ पर बिगड़ती थी। आज भी कई जगह क्या होता है कि लोग क्या करते हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग कर रहे हैं। और ह्यूमन ट्रैफिकिंग बेटा इतने बड़े लेवल पर कर रहे हैं ना कि आप सोच नहीं सकते हो। बच्चों को उठा के ले जाते, उनके पार्ट्स निकाल कर भेज देना, अपंग कर देना, आंख फोड़ के मतलब भीख मंगवाना, इस टाइप की ह्यूमन ट्रैफिकिंग आज भी है बहुत बड़े लेवल पर। खैर यहाँ पर बात करते हैं तो दास प्रथा को अंत किया है। दूसरा क्या हुआ कि मथुरा और बनारस के जो पुजारी थे उनके कहने पर पंद्रह में इसने क्या किया कि जो हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगाया जाता था, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति कर दी और यहां दास प्रथा की बासठ में कर दी। अब बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आएगा कि पंद्रह में जजिया कर को हटा दिया। पंद्रह में जजिया कर को हटा दिया, जजिया कर को हटा देगा पूरी तरीके से। धीरे धीरे आगे जब बढ़ता चला गया तो 1571 में जब शेख सलीम चिश्ती की मृत्यु हो जाती है तो वहीं पर ये क्या करेगा, फतेहपुर सीकरी की स्थापना की। 1571 में फतेहपुर सीकरी की स्थापना की। और फतेहपुर सीकरी की स्थापना करने के बाद आप देखोगे फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी की स्थापना की और स्थापना करने के बाद इसको अपनी राजधानी भी बनाया। इसको अपनी क्या किया, राजधानी भी बना दिया। अब राजधानी बनाने के बाद परिस्थितियां धीरे धीरे बदलने लगी। दो ही ऐसे शासक देखने को मिलते हैं, या तीन शासक कह सकते हो, जिनके समय में अमीर उलेमा कुलीन ये तीनों राइट टाइम रहे। पहला अलाउद्दीन खिलजी, जिसने एकदम इनको राइट टाइम कर रखा था। अमीर उलेमा को तो बिल्कुल ही सब संपत्ति जायदाद जब्त करके साइड कर दिया, कहा जो तुम्हारा कार्य है वही करो, ज्यादा इधर उधर ना डोलो, और सही किया। अब नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो फतेहपुर सीकरी की स्थापना तो कर दी भाई साहब ने, यहां पर परिस्थितियां थोड़ी सी बदल गई हैं, ठीक है। और परिस्थितियां कैसे बदली कि स्थापना करने के बाद 1571 में स्थापना की, 1575 में इसने क्या किया, फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना बनवा दिया। क्या किया, इबादत खाना बनाया। अब इबादत खाना जब बना दिया अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक और एक ही है, है ना, एक अकबर, दूसरा खिलजी, तीसरा कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। बहुत ज्यादा नहीं उसके में इंटरफेयर कर पाए थे ये सब, ठीक है, तभी से। <laughs> अरे भाई नरेंद्र मोदी जी भी आ गए हैं, देख लो, कह रहे हैं आठ बजे से लॉकडाउन लग जाएगा। देख रहे हो कितने बड़े बड़े लोग आते हैं हमारे चैनल पे, हल्के बहुत थोड़ी आते हैं। एक दिन डोनाल्ड ट्रंप के फूफा भी आए थे, ठीक है, वो भी आते हैं। एक कोई मतलब गजब नाम थे, चुड़ैल का मौसा, बताओ ये तो नाम रखे हो तुम लोग यूट्यूब पर, हद करते हो। मोदी जी तो हैं, अभी ट्रंप साहब भी आ रहे होंगे, ठीक है, ट्रंप साहब भी आएंगे। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है कि इबादत खाने का निर्माण कराया, और इबादत खाने का निर्माण कराने के बाद ये क्या कर रहा है, ये सभी जो मुस्लिम धर्मगुरु हैं उनको बुलाता था, है ना, सभी धर्मगुरु क्या हैं उनको बुलाता था। और बुलाने के बाद, अरे भाई मोदी जी क्यों यार परेशान कर रहे हो, बच्चे पढ़ रहे हैं, उनके भविष्य से खिलवाड़ ना करो, ऑलरेडी इतना कर चुके हो, ठीक है, दो तीन बार ना तो एक्स्ट्रा अटेम्प्ट दिए हैं बच्चों को, ना तो कुछ है। तो मोदी जी आप शांत रहिए, क्योंकि यहाँ कुछ मामला बिगड़ जाएगा। बच्चे हमारे जितने भी ऑनलाइन चल रहे हैं वो सब हमारे काबू में नहीं है, मेरे बिना कहे वो लोग कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि सामने बैठे होते हैं तो कंट्रोल कर सकते हैं, ऐसे में कंट्रोल नहीं आते हैं ये लोग हैं। और वही कहते हैं ना, जिधर जवानी चलती है उस ओर जमाना चलता है, तो ये जवानी जिधर घूम जाएगी तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो लॉकडाउन की बात ना करना, वैसे भी बेरोजगारी भुखमरी अपने चरम पर है। कोविड के बाद माता पिता के पास इतना पैसा नहीं बचा है बच्चों की कि वो उनकी इच्छा अनुसार उनको पढ़ा सकें, हकीकत है, है ना। बहुत से बच्चों के ऐसे फोन आते हैं कि क्या ही कहा जाए, स्थितियां बहुत मतलब बद से बदतर हो गई। कोविड मान लो एक पेंडेमिक थी, लेकिन उस पेंडेमिक में जो सरकार का रवैया रहा है, बहुत से बच्चों को मतलब शिक्षा से मरहूम कर दिया यार, सच में। कभी-कभी देख के लगता है कि इतना ज़्यादा बच्चों के पास पैसा नहीं है कि हजार रुपए दे पाए।
हजार रुपए तो दे दे, पता चला दस हजार का मोबाइल भी लेना है ऑनलाइन पढ़ने के लिए। और दिल्ली में जब आप आते हो तो कि मतलब दिल्ली में रहना मुश्किल है। एक साल का खर्चा दिल्ली का पता कितना है? साढ़े चार लाख रुपए है विद कोचिंग के। कैसे रहोगे पांच लाख? जो बच्चों के पिता ही साल में दो ढाई लाख कमा रहे हैं, दो लाख कमा रहे हैं, पच्चीस हजार भी रख लो तो ढाई लाख हुआ। पच्चीस हजार में आजकल घर कैसे चलता है लोग जानते हैं, है ना। खैर राजनीति नहीं, मैं राजनीति की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो सच्चाई है समाज की ना, वो हम लोग देख रहे हैं, जान रहे हैं कि बच्चों में ललक है, टैलेंट है पढ़ने के, पैसा नहीं है उनके पास, है ना। बेटा कोविड वोविड में सब नोटिफिकेशन आएंगे, कोई लॉकडाउन नहीं लगेगा इस बार, टेंशन ना लेना। मैं चाय पी रहा हूँ और चाय वाले की ही बात कर रहा हूँ, इसीलिए मैं ध्यान रखो, मैं चाय पीते जिसकी जो करता हूँ उसी की बात करता हूँ। अब आते हैं इधर, आ जाओ अकबर भाई साहब को देखते हैं, इनको भी निपटाएंगे, ठीक है। सबको सबको आज निपटाना है एक तरफ से, तो अकबर भाई साहब की बात करते हैं। अरे रामानुज, तुम्हारी तो मूर्ति लगवा दी मोदी जी ने, तुम तो शांत रहो गुरु साउथ इंडिया में। अब आ जाओ 1575 में, इबादत खाने की बात कर रहे हैं। इबादत खाने की जब हम लोग बात कर रहे हैं तो 1575 में होता क्या है कि ये इबादत खाने में अकबर सबको बुलाता है, अकबर सबको बुलाता है, मतलब सबको बुलाने का मतलब है जो मुस्लिम धर्म से हैं, है ना, जो मुस्लिम धर्म से हैं, और सभी धर्मगुरुओं को बुलाकर उनसे खूब पर चर्चा परिचर्चा करता था धर्म पर। अब क्या हुआ कि अकबर भले ही बिना पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन अकबर कर क्या रहा है? अकबर ये कर रहा है, अकबर ने 1578 के आते आते ये जो इबादत खाना है, इसने कहा कि भाई साहब अब सभी धर्मों के धर्मगुरुओं को बुलाओ, सभी धर्म के सभी धर्मों के धर्मगुरु को बुलाओ। अब जब जैसे ही अकबर ने कहा कि सभी धर्मों के धर्मगुरुओं को बुलाया जाए, वैसे ही मुस्लिम धर्म गुरु एकदम कूद गए, मतलब 440 वोल्ट का उनको करंट लगता है कि यार इबादत खाना कैसे मंगा बुला रहे हो सबको, ये तो गलत बात है। अकबर कहता नहीं नहीं ये सिस्टम नहीं चलेगा, आएंगे। एक साल जम के बवाल होता है, अकबर का मतलब भरपूर विरोध होता है धर्मगुरुओं के द्वारा। अकबर कहता है अच्छा बेटा रुको, है ना, कि तुमको समझाते हैं हम परिस्थितियां। और 1578 में जब इसमें सभी धर्मगुरुओं के लिए खोला गया तो होता क्या था कि सभी धर्मों के जो धर्मगुरु थे उनको बुलाया गया।
और लड़वाया नहीं था, और एक अपने अपने धर्म की अच्छाइयां बताओ सबसे कहता था, और बुराइयां दोनों, इन सब चीजों पर डिस्कस होता था वहां बैठ के। अंततः क्या हुआ कि जब मुस्लिम धर्मगुरु क्या हुए, बहुत ज्यादा कहा जाता था अपने उग्र होने लगे। पंद्रह सौ उनहत्तर में इसके परिणाम स्वरूप क्या किया, महजर की घोषणा कर दी। पंद्रह सौ उनहत्तर में महजर की घोषणा कर दी। अब महजर की घोषणा कई, कई बार पूछा गया है कि एक तो वैसे भी कहा जाता था कड़, नीम जो है कड़, वो करेला कड़वा होता है और नीम पर और जो मतलब जिसका प्रोडक्शन होता है वो और भी ज्यादा कड़वा होता है। वो हाल अकबर कर रहा है कि मार भी रहा है और रोने भी नहीं दे रहा है। महजर की घोषणा, महजर में क्या किया कि धार्मिक संबंधित जितने भी अधिकार थे वो भी ले लिए। एक तो शासन प्रशासन में तो ये कुछ कर नहीं पा रहे हैं, है ना, शासन प्रशासन में कुछ कर नहीं पा रहे हैं, ऊपर से महजर की घोषणा कर दी और इनके जो धार्मिक अधिकार थे उनको भी अपने हाथ में ले लिया। अब जौनपुर वाला जो काजी था वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ गया और उसने क्या किया कि अकबर के खिलाफ फतवा जारी कर दिया। अकबर के खिलाफ एक फतवा जारी कर दिया। तो कई बार क्वेश्चन आता है, <coughs> मजहर का अलग नहीं करना था, यहाँ पे भाई साहब उल्टा कर रहे हैं, अपने हाथ में ले लिया सब, कहा हटाओ बवाल तुम्हारा खत्म कहानी, कह रहे बहुत कूद रहे हो, लाओ धार्मिक अधिकार भी हमें दे दो। अब क्या हुआ कि जब महजर की घोषणा हुई उसके बाद पंद्रह सौ अस्सी में ही दहसाला व्यवस्था या टोडरमल व्यवस्था आएगी। पंद्रह सौ अस्सी में दहसाला व्यवस्था या टोडरमल व्यवस्था बात आती है। दहसाला व्यवस्था और टोडरमल व्यवस्था की बात आती है। अब दहसाला व्यवस्था या टोडरमल व्यवस्था की बात करते हैं तो ये संबंध कर से है, जो टोडरमल जो गुजरात के दीवान जिनको नियुक्त किया गया था उन्हीं के द्वारा दी गई, ये कर संबंधित से है। और जब जब मेंस की बात आती है ना, मेंस में कई बार क्वेश्चन टोडरमल व्यवस्था से आया है, बहुत आया है। टोडरमल व्यवस्था क्या थी, इसको किस तरीके से इंप्लीमेंट कहा गया था, ठीक है, बहुत सी बातें इस पर कही गई हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि जब धीरे धीरे परिस्थितियां बदलती रही, अब आगे चलकर पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने एक नए धर्म का उदय होता है या प्रारंभ किया, जिसको कहा गया दीन इलाही। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने क्या किया, दीन इलाही का प्रारंभ किया। बहुत बार नॉर्मल सा क्वेश्चन है, बहुत इससे कुछ नहीं आएगा। अब समझना, दीन इलाही का प्रारंभ हुआ, लेकिन दीन इलाही को एक धर्म के रूप में नहीं माना गया। एक संप्रदाय तो कहा जा सकता था। इतिहासकारों में इस बात का लेकर जब ऑप्शनल में आते हैं तो वहां पर डिस्कस होता है कि दीन इलाही एक धर्म है या संप्रदाय है, है क्या। तो इसको बदायूनी जो था, बदायूनी ने तो कह दिया कि एक नया धर्म था जो चलाया गया, लेकिन धर्म वो होता है जिसमें ग्रंथ होते हैं, कर्मकांड होते हैं, ठीक है। तो इस आधार पर दीन इलाही को धर्म नहीं माना जा सकता है, संप्रदाय या कुछ भी पंथ माना जा सकता है, लेकिन दीन इलाही क्या है? दीन इलाही को कभी भी ये नहीं कहा जा सकता कि भाई नहीं ये एक नया धर्म है, क्योंकि ना तो इसमें कर्मकांडीय व्यवस्था है और ना ही इसमें क्या है, ग्रंथ वगैरह है, ठीक है। तो ये सब का अभाव था, तो इसलिए क्या कहा गया है, इसलिए कहा गया कि एक धर्म नहीं था। अब आते हैं नेक्स्ट, यहां पर क्या हुआ कि दीन इलाही का जो प्रधान पुरोहित है वो है अबुल फजल। कौन है? अबुल फजल। अबुल फजल क्या था, इसका प्रधान पुरोहित है। और अबुल फजल ने जो आईने अकबरी लिखी है ना, अबुल फजल की जो आईने अकबरी के सतहत्तरवां एक सेवेंटी सेवेंथ, ठीक है, आईने अकबरी, इसका सेवेंटी सेवेंथ चैप्टर है और उसी में इसके बारे में डिटेल से दिया गया है। कहा जाता था कि जो दीन इलाही था इसमें लगभग बारह सिद्धांत हैं। कितने सिद्धांत हैं? बारह सिद्धांत हैं। पहला जो शासक है, जो हिंदू अनुयायी है, वो कौन है? बीरबल है। कौन है? बीरबल है। और दीन इलाही को जो व्यक्ति अपनाता था, अकबर ने किसी पर जोर नहीं डाला कि आप दीन इलाही को अपनाओ, अगर आपका मन है तो अपनाओ, ना भी मन है तो मत अपनाओ। और जो अपनाता था उसको अकबर शिष्ट प्रदान करता था, अपने हाथों से पगड़ी पहनाता था और उस व्यक्ति को सिजदा एवं पैबोस प्रथा का पालन करना पड़ता था। ठीक है, सिजदा और पैबोस प्रथा क्या होती है कि जिसमें दंडवत लेटकर राजा के चरणों को चूमना। ठीक है, क्या है कि राजा को चरणों को चूमना दंडवत लेटकर, पूरा शरीर एकदम पूरा लिटा के जमीन पे राजा के चरणों को चूमना सिजदा और पैबोस कहलाता था। और यही नहीं, आप देखोगे कि सिजदा और पैबोस सबसे पहले शुरू करने वाला कौन है? बलबन। कई ईरानी प्रथाओं को अकबर अडॉप्ट करेगा और आगे चलकर अकबर की जितनी प्रथाएं हैं, अकबर की जितनी प्रथाएं हैं वो सब पलट जाएंगी।
क्योंकि सिजदा और पैबोस, उसके अलावा झरोखा दर्शन, तुलादान प्रथा, इन सब का भी इस धर्म के अंतर्गत प्रथाओं का प्रचलन किया गया। तुलादान में क्या होता था कि जितने भी शासक हैं, जितने भी शासक हैं, सॉरी शासक कह रहे, जो शासक होता था उसके जन्मदिन पर उसको सोने चांदी हीरे जवाहरात जो गिफ्ट दिए जाते थे जनता की तरफ से, उससे तौला जाता था, तौला जाता था। झरोखा दर्शन में राजा सुबह सुबह आएगा और जनता उसके दर्शन करेगी, जैसे सुबह सुबह मंदिर में जाके करते हैं। अब यही सब प्रक्रिया इसके शासनकाल में चल रही है। 1576 में एक युद्ध होता है जिसको अकबर के इतिहास में हल्दी घाटी का युद्ध कहा गया है। क्या कहा गया है? हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी के युद्ध की बात करते हैं तो किसके किसके मध्य हुआ था? महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य। कैसे हो रहा है इसको समझना। जब जब इस तरीके से युद्ध होंगे तो इन युद्धों में जो सबसे बड़ी विशेषता देखने को मिलेगी कि शासकों की चतुराई कितनी ज्यादा है। उदाहरण अभी मैं बताऊंगा, बहुत अच्छा। जिस समय शिवाजी शासन सत्ता में होंगे उसका उदाहरण मैं वहां से लूंगा और यहां पर बताऊंगा। हुआ क्या कि महाराणा प्रताप जो हैं उदय सिंह के पुत्र हैं। 1572 में उदय सिंह की जब मृत्यु हो गई तो उनके पुत्र हैं महाराणा प्रताप, ये बनते हैं मेवाड़ के शासक। और मेवाड़ के जब शासक बने तो इन्होंने क्या किया कि राजधानी उदयपुर से कुंभलगढ़ स्थापित कर दी। कहां स्थापित कर दी? कुंभलगढ़। 1576 में जब महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य युद्ध हुआ और महाराणा प्रताप की पराजय होती है, लेकिन उसके बाद भी अधीनता स्वीकार नहीं की, अधीनता स्वीकार नहीं की। और उससे पहले भी कई बार कोशिश की गई मुगल सेना ने, लेकिन महाराणा प्रताप को हरा नहीं पाए। अंततः मान सिंह को भेजा गया, क्योंकि मान सिंह वहां की भौगोलिक स्थिति से बहुत अच्छी तरीके से परिचित था। मान सिंह को भेज दिया, नवरत्न थे जो, ध्यान होगा अभी, आमेर के राजा का पौत्र, मान सिंह को भेज दिया। तो ये नहीं था कि मान सिंह को भेज दिया, मान सिंह हमारे नवरत्न है, इन पर 100% विश्वास किया जाए। मान सिंह के पीछे किसे भेजा है? आसफ खां को। किसको भेजा है? आसफ खां को। आसफ खां को ये बोल दिया कि हो सकता है ये एक राजस्थान पे राजपूत शासक होने के नाते उनसे मिल जाए, अगर मिल जाए तो वहीं पे इनके भी निपटा देना। अब आप कहोगे ये तो गलत है। नहीं, एक अच्छे शासक की ये सबसे अच्छी निशानी है। एक अच्छे शासक की सबसे अच्छी निशानी यही होती है कि किसी भी स्टेप पर ये एक कह सकते हो कि चैलेंज नहीं लेगा।
महाराणा प्रताप की तरफ से हकीम खां सूर और जो भीलों की संयुक्त सेना है, हकीम का सूर नेतृत्व कर रहा है। भीलों ने साथ दिया है महाराणा प्रताप का। बहुत फेमस जनजाति है, इतिहास पढ़ना, बड़ा गौरवशाली इतिहास है भीलों का, बताऊंगा कभी किसी दिन यूट्यूब पे ही। दोनों ने साथ दिया महाराणा प्रताप का, और महाराणा प्रताप का साथ देने के बाद भी परिस्थितियां क्या हुई, ऐसी हुई कि महाराणा प्रताप ने पराजय स्वीकार नहीं की। अपने बच्चों के साथ घास की रोटियां खा ली, सब कुछ था, लेकिन झुके नहीं। जब इनकी मृत्यु हो जाएगी तो अमर सिंह अधीनता स्वीकार करेगा, अधीन सॉरी अमर सिंह जब उनका पुत्र शासक बना, उसने भी अधीनता स्वीकार नहीं की, लेकिन जहांगीर से बाद में जाकर उसका क्या होता है, एक समझौता होता है, संधि होती है, कभी नहीं। बहुत गौरवशाली इतिहास जिस तरीके से चित्तौड़ का है उसी तरीके से मेवाड़ का है। हाँ, भील जनजाति की मैं बात कर रहा हूं। अब उदाहरण मैं यहां पर बताने को था आपको, आप देखोगे कि जिस समय शिवाजी के ऊपर अटैक होता है तो औरंगजेब ने एक अपने जो अफजल खां था, सबसे खूंखार सेनापति, लगभग साढ़े छह सात फीट का व्यक्ति, और शिवाजी की हाइट बहुत कम थी, साढ़े चार फीट के आसपास। अफजल खां को भेजा, अफजल खां भी पराजित नहीं कर पाया था शिवाजी को। अफजल खां की एक स्ट्रेटजी होती थी कि वो क्या करता था कि पहले मतलब जब देख लेता था कि हम नहीं जीत पाएंगे तो संधि के नाम पर बुलाता था और छुपकर खाना खिलाता था, बाद में गले लगने के बहाने मार देता था। ऐसा मतलब ये कहा जाता था अफजल खां की ताकत के बारे में कि अगर किसी को गले लगा के दबा दिया तो उसकी हड्डी हड्डी टूट के उसकी मृत्यु हो जाती थी, इस तरीके से बताया गया था। बुलाया गया, अफजल खां ने एक दूत भेजा, उसका नाम था कुछ पालकर करके, ऐसे मुझे पूरा एग्जैक्ट ध्यान नहीं आ रहा है। शिवाजी के पास जाता है, शिवाजी से कहता है कि वो आपके साथ संधि करना चाह रहे हैं। शिवाजी से कहता है कि हम आपसे संधि करना चाह रहे हैं। शिवाजी बोले ठीक है, आसफ का, का अच्छा ये बताओ, का तुमको मराठा ही के वास्ता सच क्या है? वो कहता है कि सच हम नहीं बताएंगे, नहीं तो हमें अफजल खां मार डालेगा। कहता है वादा रहा, कह रहे आप वादा करो, अगर आओगे तो हम आपको बताते हैं। शिवाजी पूछते बताओ बेटा बात क्या है, बता देता है कि आपकी हत्या की साजिश है।
अब जब बता देते हैं कि आपकी हत्या की साजिश है तो शिवाजी कहते हैं आएंगे, तुम पर कोई आंच नहीं आएगी। और शिवाजी जाते हैं अंततः उसको भी, उसका भी क्या होता है, गुड इवनिंग ऋषभ, उसकी भी कार्यक्रम कर देते हैं। तो शिवाजी और महाराणा प्रताप में यही अंतर है। शिवाजी की पॉलिसी है टिट फॉर टैट की, टिट फॉर टैट की पॉलिसी होनी चाहिए थी, और वो सबसे बेस्ट पॉलिसी है कि जैसे को तैसा। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि अकबर को महान क्यों कहा गया है। अकबर को महान कहने के मैंने पीछे उस दिन भी बताया था कि तानसेन संगीतज्ञ है और ध्रुपद गायन शैली का विकास तानसेन के समय में हुआ है, तानसेन ने किया है। और ध्रुपद गायन शैली को लेकर मैंने पहले भी आपको वैदिक काल में पढ़ाया है। किसी को याद है मैंने क्या बताया था ध्रुपद गायन शैली को लेकर? जल्दी से बताओ एक बार, याद है कुछ? क्या बताया था, क्या पढ़ाया था, या नहीं याद है? नहीं याद है? गजब हो भाई। अकबर का जो शासनकाल है उसको हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। <laughs> ध्यान रखना कि हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है क्योंकि हिंदी की बहुत ज्यादा यहाँ पर स्थापना हुई, क्योंकि बैजू बावरा, सूरदास, तुलसी ये सब क्या हैं, अकबर के समकालीन हैं। अकबर ने विधवा विवाह की फिर से अनुमति दी थी, ठीक है। बाल विवाह पर प्रतिबंध लगाया था, बच्चियों की आयु जो चौदह वर्ष थी उसको बढ़ाकर सोलह वर्ष निर्धारित कर दी थी। सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया, ठीक है। हिजरी संवत के स्थान पर इलाही संवत का प्रारंभ होगा अकबर के शासनकाल में। और राम सीता प्रकार के दो सिक्के चलाए थे और जिन पर राम सिया उत्कीर्ण था, ठीक है। अकबर के बारे में बहुत सी चीजें हैं। तो अकबर ने आधी से ज्यादा कार्य शेरशाह के ही किए थे। हाँ, अगर कहा जाता था कि अकबर जो है जीवित होता, वो सॉरी शेरशाह सूरी जीवित रहता तो शायद अकबर तो आते ही नहीं, पहली चीज। और बहुत सी चीजें शेरशाह सूरी के शासन प्रशासन से अकबर ने एज इट इज ली हैं। खैर उसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि प्रीलिम्स की हमारी क्लास है, ठीक है, मेंस की नहीं है। तो प्रीलिम्स में इसमें बहुत सी चीजें आती हैं। नहीं याद है तो पढ़ना जाके, अगर नोट कर रहे हो, मैंने वैदिक काल में ध्रुपद गायन शैली की बात की थी और किस वेद में की है और किस कंटेक्स्ट में की है ये बताना, ठीक है।
तो आज के लिए यहीं पर रखते हैं इतना ही, कल फिर मिलेंगे, इससे आगे कंटिन्यू करेंगे अकबर के साथ ही जहांगीर वगैरह इन सबको लेकर। तो आज के लिए आप लोग अब मुझे आज्ञा दो, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, गुड नाइट आप सभी को।